Hello guys, welcome back to Shivinesh ki duniya. तो कैसे हो आप सब? तो यह है पार्ट टू शादी व्लॉग का। तो मेरी कज़न की शादी है, मामा की बेटी की, और हमें जाना है बहुत ही दूर मेरठ से, तो काफ़ी दूर है वेन्यू और डेस्टिनेशन वेडिंग नहीं है और उसकी ससुराल ही थोड़ी दूर है, तो इसलिए हम लोग जा रहे हैं बस में। और ये देखिए सब लोग बैठ गए हैं, फैमिली मेम्बर्स सब बातें कर रहे हैं और मैं दिखाती हूँ साइड भी कौन कौन बैठा हुआ है। तो यहाँ पर सब लोग बैठ गए। हम लोग, मेरे पति तो पहले ही सो गए हैं क्योंकि काफ़ी हम लोग ऑलरेडी ट्रैवल करके आ रहे थे इंडोनेशिया से और अभी भी हमारी नींद पूरी नहीं हुई है। शादियों में तो खैर रहता ही है कि कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो अभी उनको भी नींद आ रही है, नींद तो मुझे भी आ रही है। तो चलिए दिखाते हैं आपसे रास्ते में क्या क्या होता है। काफ़ी दूर सात आठ घंटे की जर्नी है, उसके बाद हम लोग वेन्यू पे पहुँचेंगे तो दिखाती हूँ मैं आपको। तो गाइज़ ये देखिए शादी वाला घर है, तो बिना नाच गाने के तो शादियाँ इनकम्प्लीट रह जाती हैं। तो हम लोग तो बस में ही शुरू हो गए, बस में ही हम लोगों ने डांस किया, सब लोगों ने बहुत मज़े किए। और यहाँ पर ये देखिए, ये जो सर पे चुन्नी बांधे हैं ये है मेरी मौसी, और ये इनके साथ जो डांस कर रही है ये है मेरी छोटी मामी। तो हम लोगों ने बहुत मज़े किए इन लोगों के साथ और इन्होंने पूरा माहौल बांधा शादी का। और गाइस ये देखिए रास्ते में आए ये खूबसूरत से अरावली के माउंटेन्स। तो ये देखिए अभी तक ज्योग्राफी में मैंने पढ़ाई था अरावली रेंज, आज मैंने देखी है लाइव। तो ये मेरे को ऐसी ऐसी जगह बहुत पसंद है, खूबसूरत जो नेचर के पास होती है।
और ऐसे सुंदर सुंदर नज़ारे देखते हुए हम पहुँच गए हैं फाइनली वेन्यू। और शाम हो चुकी है, अंधेरा भी हो गया है और ऑलमोस्ट सात बज गए हैं। हम सुबह से ट्रैवल कर रहे हैं, काफ़ी थक चुके हैं, बट अभी शादी तो स्टार्ट होनी है, तो हम फटाफट जाएंगे, अपना रूम्स वगैरह हमें देखेंगे कहाँ पर हैं और तैयार होना शुरू करेंगे। तो ये वेन्यू है, काफ़ी सुंदर लग रहा है, अभी ज़्यादा भीड़ भी नहीं हुई है, तो अभी आपको पूरा दिखाऊंगी मैं। और गाइस फाइनली हम लोग उतर गए हैं बस से और पहुंच गए वेन्यू पर। और इतनी ठंड हो रही है और टाइम भी बहुत ही कम है हमारे पास क्योंकि सात बज गए हैं। ये है रूम जो हमें अलॉट हुआ है और हमें आधे घंटे के अंदर तैयार होना है। सात सवा सात हो गए हैं, साढ़े सात बजे तक हमें रेडी होना है। मैंने ऑलरेडी सामान अनपैक करना शुरू कर दिया ताकि हम फटाफट तैयार हो जाएं। और गाइस हालत देखिए बहुत ख़राब हो गई है। मैंने अभी अंदर ब्लाउज़ पहन लिया है जो मैं ड्रेस पहन रही हूँ उसके साथ के लिए, और ये रूम पूरा फैल चुका है और फटाफट रेडी होना है। और मैं आपसे मिलती हूँ रेडी होके। हे गाइस, तो हम यहाँ पे दोनों हो गए हैं रेडी। मैंने ट्राई करा था कि इनके लिए भी कुछ मैचिंग मिल जाए, लेकिन वो मिला नहीं है, तो कंट्रास्ट ही सही। और गाइस यहाँ पे देखिए बारात निकलने की तैयारी हो गई है, तो वेन्यू से ही बारात निकल रही है क्योंकि सब लोग यहीं पर ही हैं, लड़के वाले भी लड़की वाले भी। तो यहाँ पर बारात निकलने की तैयारी शुरू हो गई है और अब बारात निकल रही है। और यहाँ पर मेरे फैमिली मेम्बर्स भी हो गए हैं रेडी, कुछ हो रहे हैं, तो सब लोग अभी पूरा हल्ला मचा हुआ है कि जल्दी तैयार हो, जो नहीं हुआ है तो वो थोड़ा जल्दी तैयार हो जाएं। और ये देखिए गाइस यहाँ पे हाय हेलो हो रहा है और यहाँ पे बारात निकल गई है।
और गाइज़ ये देखिए आजकल ये भी काफ़ी फैशन में है, एलईडी स्क्रीन लगाकर प्री वेडिंग की फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ डिस्प्ले करना। हमने हमारी शादी में ऐसा कुछ नहीं करा क्योंकि इतना ना तो आइडिया है और हमारी शादी भी इतनी जल्दबाजी में हुई, लेकिन इनको अच्छा टाइम मिला तो इन्होंने ये जयपुर जाके कराया प्री वेडिंग शूट, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया ऐसा आइडिया। तो जिनकी शादियों में टाइम हो वो आराम से ऐसे शूट्स करवा सकते हैं। और गाइस फिर फाइनली वो टाइम आ गया जिसका हम सबको इंतज़ार था, तो बारात आ गई है। और शादी में सबसे इम्पोर्टेंट तो यही होता है कि बारात का स्वागत हो, फटाफट से दूल्हे राजा आ जाएं, स्टेज पर जाएं, अपनी दुल्हन को बुलाएं और उनकी जयमाला हो। तो ये सब बहुत ही मतलब इंडियन जो हमारी वेडिंग्स होती हैं काफ़ी अच्छी लगती है मुझे। और ये सब चार्म होता है, सारी फैमिलीज़ एक साथ होती है, तो हमारी फैमिली पूरी एक साथ थी शादी में। और खैर वैसे तो ज़्यादा और लोग नहीं थे क्योंकि काफ़ी दूर था वेन्यू और बहुत ही इंटीमेट वेडिंग थी। और उनकी जो लड़के वाले हैं उनके साइड के भी सिर्फ उनके फैमिली मेम्बर्स जो थे मेन मेन वो ही थे, उनके फ्रेंड्स और फैमिली। तो कम लोगों वाली वेडिंग थी वैसे, लेकिन बहुत ही अच्छी रही और बहुत हमने मज़े किए। तो देखो बारात का स्वागत हो रहा है अभी तो। और ये देखिए गाइस यहाँ पे दूल्हे राजा ने कि नीम की डंडी से आ, कुछ था यहाँ पे, उस पर मारा और कुछ पत्ते पत्ते झड़े। इसको मुझे पता नहीं है क्या बोलते हैं, अगर आपको पता हो इस रस्म के बारे में तो मुझे कमेंट करके बताएं कि ये क्या होती है। और गाइस अब हो रही है दुआ रुकाई की रस्म, जिसमें चलती है बहुत सारी पैसों की लेन देन और बार्गेन होता है कि अगर बारात लेकर अंदर आना है तो ये रिबन काटना है और काटने के लिए लगेंगे पैसे, ऐसे तो नहीं होगी एंट्री। तो यहाँ पर बार्गेन चल रही है कि कितने पैसे मांगे जाएं और कितने पैसे दिए जाएं। तो पूरे यहाँ पर अच्छे से बार्गेन करने के बाद डिसाइड हुआ है एक अमाउंट जो कि दिया जाएगा साली को, साली साहिबा को देते हैं, जो जीजा जी होते हैं वो पैसे देते हैं। और उसके बाद ही जो दूल्हे राजा होते हैं वो रिबन कट करके अंदर आ सकते हैं। तो ये रस्म होती है हमारे यहाँ, सभी क्या होती है वैसे तो। तो गाइस फाइनली हो गई है दुआ रुकाई की रस्म पूरी और यहाँ पर रिबन कट गया है। तो रिबन कटने के बाद अब आएंगे दूल्हे राजा अंदर। और गाइस यहाँ पे उतारी जा रही है दूल्हे राजा की नज़र। उसके बाद यहाँ पे तिलक करके बारात का स्वागत किया जा रहा है। यहाँ पर ये होता है आरता, ये मैंने आपको पहली वीडियो में भी दिखाया था। तो पहले ये लड़की का होता है जब मंगल स्नान हो जाता है उसके बाद, और उसके बाद फिर होता है लड़के का, जब बारात का स्वागत करते हैं तब दामाद जी का जो आरती होती है वो इससे की जाती है। उसके बाद यहाँ पे सभी सासों ने खींची नाक, जो कि नाक खींचने की भी रस्म होती है। तो गाइज़ आप लोग भी कमेंट कर कर के बताएं कि आपके यहाँ इनमें से कौन कौन सी रस्में होती है और कौन सी रस्म है जो हमारे यहाँ नहीं है और आपके यहाँ होती है, वो सब कमेंट करके आप मुझे बताएं।
तो गाइस एक बार ही चलते हैं बुफे की तरफ, आपको बुफे भी दिखा दिया जाए। बारात भी आ गई है तो अब डिनर टाइम हो गया है, तो हमने कहा खाना खा लेते हैं, फिर तो ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता है शादी में, रस्मों में बिज़ी हो जाते हैं सब फैमिली मेम्बर्स। तो हम यहाँ पे खाने के लिए आ गए हैं। ये राजस्थान की फ़ेमस चटनी है कोई, तो ये ज़रूर यहाँ पे बनती है शादियों में। तो ये हरियाणा राजस्थान के बॉर्डर पे हो रही है शादी, तो ये यहाँ के लिए इम्पोर्टेंट था तो ये बना है। और भी काफ़ी कुछ बना हुआ है जो कि अभी मेरे को थोड़ा सब बुला रहे हैं, तो मैं बाद में बनाऊँगी ब्लॉग। यहाँ पर हम लोग सब खाना खा रहे हैं, तो अगर टाइम मिलेगा तो बना पाऊँगी, देखते हैं। और यहाँ पर खाना खा रहे हैं हम लोग, सब लोग को मैं कह रही हूँ हेलो करो।
हेलो गाइस खाना खा लो।
और गाइस डिनर के बाद यहाँ पर हो गई है हमारी दुल्हन की एंट्री। और मुझे तो अपनी शादी याद आ गई क्योंकि मेरी शादी को भी, भी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, छः महीने हुए हैं। तो ये देखिए ये आ गई दुल्हन और ये इनके साथ में एंट्री हो रही है और बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में, दोनों की जोड़ी भी बहुत ही प्यारी लग रही है। और ये देखिए एकदम ड्रीमी सा लग रहा है। अपनी शादी में तो इंसान कुछ भी मुझे लगता है एंजॉय नहीं कर पाता, दूसरे की शादी को देखकर ही उसको ज़्यादा अपने मोमेंट्स याद आते हैं, क्योंकि अपने में तो सब इतना कन्फ्यूज़न, इतना जल्दी जल्दी सब कुछ हो रहा होता है, इतने सारे इमोशंस होते हैं कि कुछ समझ में भी नहीं आता। और गाइस फाइनली हो गया है जयमाला का टाइम। तो जयमाला मुझे लगता है शादी के सबसे ज़्यादा इमोशनल मोमेंट्स में से एक है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होता है कि जब आप अपनी पसंद से अगर शादी कर रहे हैं स्पेशली, तो जब आप अपने लाइफ पार्टनर को जिससे आप शादी करना चाहते थे उसके गले में माला डालें सब लोगों के सामने, तो बहुत ही ये अच्छा लगता है।
नमो नमो वीरूपेभ्यो।
और गाइस पूजा शुरू हो गई है, तो जो पूजा होती है पहले दुल्हन के आने से पहले सिर्फ दूल्हे के साथ वो शुरू हो गई है और अब आ गई है हमारी दुल्हन भी। और अब होगी फेरे की पूजा और उसके बाद होंगे फेरे। और यहाँ पर हम सब लोग बैठे हुए हैं, ठंड लग गई है, काफ़ी ठंडा हो रहा है, तो सबने जैकेट स्वेटर्स पहन लिए हैं। और बाकी यहाँ पर चल रहे हैं पीछे फेरों की पूजा और कन्यादान वगैरह भी चल रहा है।
गणपति संकल्प निर्विघ्नता पूर्वक कन्यादान संकल्प आभूषण साहंकार दान पूजन एक बुद्धायम।
और अब होने वाले हैं फेरे, और फेरों के लिए दोनों वर वधू खड़े हो गए हैं। और कैसे सात फेरे लेते ही एक लड़की की और लड़के की दोनों की ही ज़िंदगी पूरी बदल जाती है, इतने पवित्र रिश्ते में दोनों बंध जाते हैं। तो अब तो मैं भी मैरिड हूँ तो मैं ये चीज़ समझ सकती हूँ। आप लोग में से कौन-कौन मैरिड है कमेंट करके बताएं कि आपको क्या-क्या एक्सपीरियंस फील हुआ है शादी के बाद, कैसे आप लोगों को लगता है कि लाइफ चेंज हुई है।
और गाइस फेरे हो जाने के बाद ऑफिशियली हमारे जीजा जी ने लगाया हमारी प्यारी सी बहन को सिंदूर। और सिंदूर तो आप सभी को पता है कि कितना इंपॉर्टेंट होता है हर हिंदू मैरिड वुमेन के लिए इंडिया में। और सिंदूर के बाद पहनाया मंगलसूत्र और फाइनली शादी हो गई संपन्न।
हाँ लगा फ़ोटो करवानी है?
और गाइस फेरे हो चुके हैं और फेरों के बाद होता है हमारे यहाँ टीका, दूल्हा दुल्हन दोनों का तिलक किया जाता है, शगन दिया जाता है, मिठाई खिलाई जाती है उनको पहली बार जोड़े के रूप में। तो ये अब टीका की रस्म चल रही है यहाँ पर और इसके बाद होगी विदाई। और हम दोनों ने भी करा नए जोड़े का टीका और तिलक करा और शगन दिया और बहुत सारी ब्लेसिंग्स दी कि हमेशा दोनों खुश रहें, साथ इनकी जोड़ी हमेशा बनी रहे। और उसके बाद जो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल मोमेंट होता है शादी का, जो कि सबसे ज़्यादा मन को तकलीफ़ देता है, वो तो है विदाई। तो विदाई का टाइम हो गया फाइनली और अब जो है दुल्हन अपने घर जाएगी। और लड़की वालों के लिए हमेशा ही ये बहुत ही डिफ़िकल्ट टाइम रहता है, बहुत इमोशनल रहता है लड़की के लिए भी, लड़की के पेरेंट्स के लिए, मदर के लिए, फादर के लिए, सबके लिए, पूरी फैमिली के लिए बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है बेटी को विदा करना। फाइनली विदाई का टाइम हो गया है और बहुत ही मेरे को भी बहुत इमोशनल हो रहा था कि बस अभी मैं भी रोने ही वाली थी कि अपने टाइम याद आ जाता है शादी का, किसी की भी विदाई देखकर अपनी विदाई याद आती है। पर साथ में एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन भी होता है विदाई के साथ कि अब चलो दोनों लड़के लड़की की शादी हो गई है, अपने जीवन की शुरुआत हुई है, तो दोनों हमेशा खुश रहें, सुखी रहें। और गाइज़ शादी संपन्न हुई और इसी के साथ हम लोग भी हो गए यहाँ पर रेडी। सुबह का टाइम हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो रहा है क्योंकि व्लॉग थोड़ा लेट आया है ये और थोड़ी ठंड की शादी है। तो अब हम लोग रेडी हो गए हैं, हम लोग यहाँ से निकलेंगे वापस मेरठ जाने के लिए। और मेरठ पहुँचने के बाद आज ही हमें वापस से अपने अपने घर के लिए जाना है क्योंकि सब लोग काफ़ी दिन से शादी में लगे हुए हैं, तो अब अपने घर भी जाना है। और हम तो जब से इंडोनेशिया से वापस आए हैं इंडिया, अभी तक मैं अपने ससुराल एक बार भी नहीं गई हूँ, हम डायरेक्ट शादी में ही। तो गाइस हम पहुँच गए मेरठ और हमारी हो गई है टिकट बुक और हम जा रहे हैं सब लोग अपने अपने घर। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और शेयर कीजिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। Bye bye.